Hello friends and welcome back to channel. दोस्तों आज की वीडियो हम बात करने जा रहे हैं JAPAN के वीज़ा के बारे में। दोस्तों JAPAN एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीज़ा है। दोस्तों Japan amongst the three top nations रहा है जिनके पासपोर्ट की वैल्यू सबसे ज़्यादा रहती है। पिछले साल तो जहां तक मुझे याद है JAPAN के पासपोर्ट को नंबर वन आंका गया था और दूसरे नंबर पर शायद यूएई था। दोस्तों JAPAN के वीज़ा की बहुत ही वैल्यू होती है। अगर आपको JAPAN का वीज़ा मिल जाता है और आप ट्रैवल करके वापस आ जाते हैं तो आपके पासपोर्ट की वैल्यू बहुत बढ़ जाती है। दोस्तों आज हम बात करेंगे JAPAN के वीज़ा के बारे में, और जैसे कि हमने आपको बताया था कि हम अपने खुद वीज़ाज अप्लाई करते हैं और उसके बाद आपको बताते हैं क्या हमारा प्रोसीजर है, किस तरीके से आपको वीज़ाज मिल सकते हैं, ये सारी जानकारी इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों ये ढाई साल के बाद JAPAN का पहला वीज़ा होने वाला यूट्यूब पर, तो अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों मैं खुद अपने बारे में आपको बता रहा हूं कि मेरे दो रिफ्यूजल्स थे पहले शेंजन के, जिसमें एक था SPAIN जो कि इनविटेशन आया था उसके बाद भी रिफ्यूज़ हुआ, और दूसरा था इटली जो कि मेरा 2017 में रिफ्यूज़ हुआ था। उसके बाद मेरी भी कंडीशन वो हो गई थी कि आखिरकार मेरे वीज़ा रिफ्यूज़ क्यों हैं, जबकि मेरी प्रोफाइल काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। दोस्तों उसके बाद ये कहानी शुरू हुई ट्रैवल हिस्ट्री बनाने की और अपनी प्रोफाइल को मजबूत करने की। दोस्तों उसके बाद मैंने ट्रैवल किया था 2018 में साउथ कोरिया। उस वक्त ये बीमारी नहीं थी, किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं थी, ऊपर वाले का आशीर्वाद हुआ और मुझे साउथ कोरिया का वीज़ा मिला और JAPAN का वीज़ा भी मिला। तो मैंने साउथ कोरिया और JAPAN ट्रैवल किया था 2018 में दिसंबर में। मैं कोशिश करूंगा साथ साथ कुछ फोटोग्राफ्स हैं तो आपको वो दिखाई देती रहें। दोस्तों उसके बाद मैंने बाकी अपने कुछ वीज़ाज अप्लाई किए थे, जिसके बाद आज तक मैंने मुंह मोड़ के पीछे नहीं देखा और उसके बाद किसी भी तरह का कोई रिफ्यूजल नहीं है। और आज ऊपर वाले के आशीर्वाद से जो वीज़ा कहें, जिस कंट्री का आप कहें, वो मैं लेकर आपको दे सकता हूं। तो चलिए खैर शुरू करते हैं JAPAN के वीज़ा के बारे में। तो खैर चलिए, जो अभी वीज़ा मैंने अप्लाई किया था उसको आपको दिखा देता हूं मैं। दोस्तों ये है वो JAPAN का मेरा वीज़ा। मैं कोशिश करूंगा क्लियर नहीं आ रहा तो आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा, जो भी हमने हाल ही में लिया है। और ये मुझे मिला है सिंगल एंट्री का, मैंने सिंगल एंट्री ही अप्लाई किया था, सिंगल एंट्री मुझे मिला। तीन महीने का वीज़ा मिला है। और मैं अब आपको दिखाने वाला हूँ जो 2018 में मेरा वीज़ा था JAPAN का, जिस पे मैंने ट्रैवल किया था, कि किस तरीके से क्या प्रोसेस होता है। अब दोस्तों पासपोर्ट इतना भरा हुआ, थोड़ा सा टाइम लग रहा है उसको ढूंढने में, ये शायद मेरे पिछले पासपोर्ट पे था। दोस्तों ये रहा मेरा पिछला वाला वीज़ा JAPAN का। और जब हम वहाँ पर पहुँचते हैं JAPAN में और जब हमारी इमिग्रेशन पर क्लियरेंस होती है तो मैं लैंडिंग परमिशन नाम का यहाँ पर स्टिकर मैं कोशिश करूँगा आपको दिखा दिया जाए, ये हमें यहाँ पर मिलता, परमिशन मिलती है। जैसे पिछली बार मुझे परमिशन मिलती पंद्रह दिन के स्टे की सिर्फ मिली थी, और वापसी की स्टैम्प भी यहाँ पर डिपार्टेड की लगी हुई है।
दोस्तों अगर आप JAPAN का वीज़ा आपको मिल जाता है, आपकी ट्रैवलिंग हो जाती है, तो जैसे मैंने बताया आपकी ट्रैवल हिस्ट्री बहुत मजबूत हो जाती है और आगे आपका जो एज अ करियर है वीज़ाज लेने का, जो आपकी परेशानी है आगे शेंजन हो, यूके है और कंट्रीज हो, इवन यूएस और कनाडा, वो भी राह बहुत आसान हो जाती है। अब बात कर लेते हैं कि आखिरकार आपको JAPAN के वीज़ा के लिए क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। अगर मैं सही बात करूं तो JAPAN के वीज़ाज के लिए वही सब नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो SCHENGEN VISA में, यूके में या और कई कंट्रीज में चाहिए होते हैं, जैसे कि छः महीने की बैंक स्टेटमेंट। इसमें फोटो का साइज जो होता है वो थोड़ा बड़ा होता है, दो बाई दो इंच, टू इंटू टू इंचेस की आपकी एक वाइट बैकग्राउंड में, जिसमें 80% आपका फेस हो, वो फोटोग्राफ चाहिए होता है। आपकी तीन महीने की सैलरी स्लिप्स, हालांकि चेकलिस्ट में आईटीआर के बारे में मेंशन नहीं किया गया कि आपको दो साल की चाहिए, वो सिर्फ यही कहते हैं कि लेटेस्ट आईटीआर चाहिए, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एटलीस्ट दो साल की आईटीआर आपको लगानी ही चाहिए। एक खास बात और है JAPAN के वीजा में जो आज तक मैंने नहीं देखी, किसी कंट्री ने आज तक आपसे ट्रैवल आइटनरी नहीं मांगी होगी मस्ट, लेकिन JAPAN में ट्रैवल आइटनरी को मस्ट मांगा है, यानी कि आपको JAPAN के वीजा में travel itinerary day to day के आप किस दिन, जितने दिन का आपने वीजा अप्लाई किया, मान लीजिए आपने दस दिन की अपनी ट्रैवल हिस्ट्री दिखाई तो आपको दस दिन की ट्रैवल आइटनरी आपको जरूर दिखानी होगी। अगर आप सैलरीड हैं तो आपका एनओसी चाहिए आपकी कंपनी से, अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपका जीएसटी, एमएसएमई या कोई और बिजनेस रजिस्ट्रेशन और आपके करंट अकाउंट की स्टेटमेंट। दोस्तों डॉक्यूमेंट सारे वही हैं लगभग नॉर्मली, लेकिन आपको अपनी फाइल को बहुत ही मजबूती से प्रेजेंट करना होगा। दोस्तों जहां तक रही बात रही फंड्स की, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये और एक क्वेश्चन लगातार आता रहता है कि आखिरकार फंड्स कितने चाहिए। दोस्तों मैं तो यही रिकमेंड करूंगा दोस्तों, अगर आप सिंगल ट्रेवल करें तो एटलीस्ट छह लाख रुपए से ऊपर अगर आपके अकाउंट में हो तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है JAPAN का, जब मैं JAPAN 2018 में गया था तो मैं वहां पर लोकल जो इंडियंस जो वहां पर काम करते थे उनसे मिला था और काफ़ी जगह और बात होती थी। हम नॉर्मली वहाँ पर देखते हैं कि आदमी की क्या अर्निंग है, जो लोग वहाँ पर काम करें क्या खर्चे हैं। तो मैंने वहाँ पर ये देखा था कि अगर नॉर्मल कोई भी मजदूर लेबर वहाँ पर हो तो तीन चार लाख रुपए या उससे ज़्यादा वो कमाता है। तो दोस्तों मेरी ये रिकमेंडेशन है कि एटलीस्ट छः लाख रुपए या उससे ऊपर आपका बैलेंस हो तो आपकी जो वीज़ा फाइल है वो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग ज़रूर हो जाती है। दोस्तों एक बात और, जब कभी कोई नई कंट्री के वीज़ाज खुलते हैं, जैसे हाल ही में शेंजन क्लोज हुआ, सारी कंट्री लगभग क्लोज हो गई थी और दोबारा खुली, तो उनके जो रेट्स होते हैं सक्सेसफुल रेट्स वो अच्छे रहते हैं। तो शुरू शुरू में वीज़ा अप्लाई करना ज़रूर अच्छा रहता है। तो आपको एक ट्राई, अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी है, मैं दोबारा आपसे कहूँगा, अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी है, सही मेंटेन्ड है, आपकी ट्रैवल हिस्ट्री ठीक है, आपकी इंप्लॉयमेंट अच्छी है, तो आपको JAPAN का वीज़ा ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। ये आपको आगे आने वाले टाइम में ज़रूर मदद करेगा। दोस्तों फिलहाल के लिए यूके, शेंजन ये फिलहाल अभी ठीक चल रहे हैं, जिसके लिए मैं अलग से एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा और काफ़ी सारी कंट्रीज़ की।
दोस्तों वीडियो कंप्लीट करने से पहले एक बात और कहूंगा, JAPAN उन कंट्रीज में से मेरा एक है या कह लीजिए टॉप वन में से है कि जहां पर मैं दोबारा ज़रूर जाना चाहूँगा। और अगर आपको इंसान देखने हैं तो वो JAPAN में मिलेंगे। अगर आपको ऐसी जगह देखनी जहां पर लोगों को चोरी चकारी बेईमानी के बारे में पता ही नहीं हो तो वो JAPAN है। जब मैं JAPAN गया था तो मैंने वो अकेली एक ऐसी कंट्री देखी थी जहां पर मेट्रो के बोर्डिंग गेट्स तक नहीं होते, वो हमेशा ओपन ही रहते हैं, वहां पर कोई ओपन क्लोज नहीं होता और लोग उसके बाद भी ईमानदारी से अपने टिकट को पंच करते हैं और जाते हैं। लोग इतने हेल्पफुल हैं वहां के कि अगर आपको कोई काम हो और जब तक वो उस काम को पूरा नहीं कर देंगे तो आपको वो इनकार नहीं करते। उनके पास नो नाम का शब्द उनकी डिक्शनरी में नहीं है। तो मैं तो बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस हुआ था जब मैं JAPAN गया था। तो दोस्तों यहीं पर वीडियो को विराम देते हैं और अगर आपको किस तरीके से वीज़ा अप्लाई करना है, कोई भी अगर आपके रिफ्यूजल आए शेंजन के कुछ, तो आप हमें दिए हुए व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप बजाय सीधा मुझे फ़ोन करने के आप अपने क्वेश्चन व्हाट्सएप पे मुझे पुट कीजिए या इंस्टाग्राम पर मुझे भेजिए। और आपको लिखना क्या है, आपका नाम और आपकी लोकेशन क्या, आपका नाम क्या है, आप कहाँ से बात करें। जैसे समझ लीजिए पंजाब में आप कोई होशियारपुर डिस्ट्रिक्ट है या अमृतसर है, तो आपको ये ज़रूर लिखना होगा कि आपका नाम और आपकी डिस्ट्रिक्ट। साथ में आप अपने क्वेश्चन पुट कर सकते हैं। अगर आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ है तो आप मुझे वो डॉक्यूमेंट्स भेजें जो आपने लास्ट अपनी फाइल में लगाए थे। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को शेयर कर दें। चलो दोस्तों मिलते हैं अगली एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।